हेलो फ्रेंड्स, आज की कहानी है मेरी प्यारी बेटी। एक समय की बात है, एक रीना नाम की लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी। वो अपने माता पिता की इकलौती बेटी थी। उसके माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे, इसलिए वो जो भी मांगती थी उसे लाकर देते हैं। उसके पिता इतने ज्यादा पैसे नहीं कमा पाते थे, लेकिन फिर भी वो अपनी बेटी की हर इच्छा पूरी करते थे। एक दिन रीना ने अपने पापा से कहा कि पापा, मेरी चप्पल पुरानी हो गई है, क्या आप मेरे लिए नई चप्पल लाओगे? पिता ने अगले दिन नई चप्पल लाने का वादा किया। पिता अगले दिन नई चप्पल लेकर आए। रीना नई चप्पल देख बहुत खुश हुई और चप्पल पहनकर पूरे दिन मोहल्ले में उछल कूद करती रही। शाम को वो घर आई और चप्पल उतारकर सो गई। अगली सुबह रीना वो चप्पल नहीं पहनती है और अपनी पुरानी चप्पल पहनकर खेलने चली जाती है। मम्मी से कहकर जाती है कि मम्मी, मुझे ये चप्पल पसंद नहीं है, मैं अपनी पुरानी चप्पल ही पहनूंगी। उसकी ये बात उसके पापा सुन लेते हैं। इतने में रीना बाहर खेलने भाग जाती है। रीना के पिता उसके पीछे गए और उसे अपने पास बुलाकर कहा कि बेटा, अगर तुम्हें नई चप्पल नहीं पहननी थी तो तुमने क्यों मंगवाई और तुमने उसे कल पूरे दिन पहनकर रखा, अब हम इसे वापस दुकानदार को भी नहीं दे सकते हैं। रीना कहती है कि पापा, मैंने ये चप्पल मम्मी के लिए मंगाई थी क्योंकि उनकी चप्पल टूट सी गई है और वो खर्चे के डर से कभी अपने लिए नई चप्पल नहीं मांगती है, इसलिए मैंने वो चप्पल कल पूरे दिन पहनकर रखी ताकि मम्मी उसे वापस करने का न बोल सके। अपनी बेटी की ये बात सुनकर पापा बहुत गर्व महसूस करते हैं और दरवाजे पर खड़ी मम्मी भी बेटी की बात सुन रही थी। हमेशा अपने माता पिता की मजबूरी को समझना चाहिए।